Hello everyone, welcome to Key Topics. आज हम करने जा रहे हैं constitutional history of India part five. इस पार्ट में हम करेंगे government of India act 1858। अभी तक इस वीडियो सीरीज के अंदर हम चार्टर एक्ट 1600 से लेके चार्टर एक्ट 1853 तक सारे चार्टर एक्ट कर चुके हैं। स्टार्टिंग में हमने बताया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इंडिया में दो फेजेस में हुआ था। एक फेज था अंडर कंपनी रूल, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी का जब तक रूल था उसके अंडर जितने भी एक्ट आए थे वो वाले पार्ट। दूसरा आता है अंडर क्राउन रूल, यानी जिस टाइम पे इंडियन टेरिटरी के ऊपर डायरेक्ट क्राउन रूल हुआ करता था तो उस ड्यूरेशन के अंदर जितने भी एक्ट आए वो सारे एक्ट किसके अंदर आएंगे, अंडर क्राउन रूल। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे government of India act 1858। ये एक्ट वैसे तो अंडर क्राउन रूल आता है, लेकिन इसको हम यहाँ पे समझेंगे ऐसे कि इस एक्ट के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल खत्म करके क्राउन रूल एस्टेब्लिश कर दिया था। यानी जहां जहां पे भी ईस्ट इंडिया कंपनी का नाम आएगा वहां पे अब किसका डायरेक्ट नाम आ जाएगा, क्राउन रूल का। पूरा का पूरा इंडिया की टेरिटरी के ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन क्राउन के नाम से होगा, चाहे वहां पे किंग हो या फिर क्वीन हो। ठीक है, तो 1858 के अंदर जितना भी प्रोविजन ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए बनाया गया था और जो डुअल गवर्नमेंट था उनका कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर, उसको अबोलिश कर दिया। उसकी जगह पे एक नया ऑफिस बना दिया, सेक्रेटरी ऑफ the state. ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी के under governor general of India की पोस्ट थी, उसको भी चेंज करके अब नाम दे दिया गया वायसराय ऑफ इंडिया। ठीक है, ईस्ट इंडियन कंपनी की जो आर्मी थी उसका भी नाम रॉयल ब्रिटिश आर्मी कर दिया, यानी ये भी डायरेक्ट अब क्राउन रूल के अंदर हो गया। ठीक है, जितने भी प्रोविजन ईस्ट इंडिया कंपनी से रिलेटेड थे उन सभी प्रोविजन को इस एक्ट के अंदर अबोलिश कर दिया गया और डायरेक्टली अब क्या प्रोविजन कर दिया गया कि जितनी भी इंडियन टेरिटरी है उसके ऊपर डायरेक्ट क्राउन का रूल होगा। तो ये सारे प्रोविजन हम इस एक्ट में देखेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि वो कौन-कौन से मेन पॉइंट थे जो इस एक्ट को पास करने के पीछे रिस्पॉन्सिबल थे। ठीक है, अभी तक जितने भी एक्ट्स थे हमने देखा था कि उनमें मिनिमम 20 इयर्स का गैप हमें देखने को मिलता है, लेकिन ये वाला एक्ट देखिए, लास्ट जो चार्टर एक्ट आया था वो आया था 1853 में, और फिर सीधे 5 साल के अंदर ही एक नया एक्ट आ गया 1858, जिसको कि कहा गया government of India act. ऐसे कौन से रीजंस थे जिनकी वजह से इतने कम टाइम में एक नया एक्ट ब्रिटिश पार्लियामेंट को पास करना पड़ा और इस एक्ट के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी को भी अबोलिश करना पड़ा। ठीक है, उन्हीं कारणों को हम यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे जो मेजर कारण था उनमें वो था 1857 का विद्रोह। तो 1857 की जो म्यूटिनी हुई वो इंडिया के history में ग्रेट रिवोल्ट माना जाता है, यानी उससे बड़ा विद्रोह या फिर स्वतंत्रता संग्राम जिसको हम बोलेंगे वो अभी तक इंडियन history में हुआ नहीं था। ठीक है, और ये सब हुआ किसके अगेंस्ट था, कंपनी रूल के अगेंस्ट। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी का यहाँ पे रूल हुआ करता था और उसी के अगेंस्ट ये रिवोल्ट हुआ था। तो इससे क्या हुआ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के भी अंदर जो एंटी कंपनी रूल सेंटिमेंट थे, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट जिन लोगों की विचारधारा थी उनको भी एक बात बोलने का मौका मिल गया कि ठीक है, यहाँ से अब कंपनी रूल को समाप्त कर दो और यहाँ पे डायरेक्ट क्राउन रूल आना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहला रीजन क्या था 1857 का रिवोल्ट। आपको पता है कि 1857 के रिवोल्ट को स्ट्रांगली दबाया था। ठीक है, तो इन सब चीजों की वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी की जो इमेज थी वो खराब हो गई थी इंडिया में भी और इंग्लैंड के अंदर भी। तो अब उसी इमेज को सुधारने के लिए British prime minister Lord Palmerston ने एक बिल इंट्रोड्यूस किया था 1858 के अंदर, और इस बिल के अंदर ये प्रोविजन किया गया था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी का जो कंट्रोल है इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर या जो टेरिटरी है वो सारी की सारी ट्रांसफर हो जाएगी किसके पास, क्राउन के पास में। तो ये प्रोविजन किसके अंदर किया गया था, 1858 के अंदर एक एक्ट लेके आए थे ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर, ये हैं वो British prime minister Lord Palmerston, और इन्होंने वो बिल पेश किया था और उस बिल में ये कहा गया था कि जितनी भी इंडियन टेरिटरी है अब वो टेरिटरी ईस्ट इंडिया कंपनी से ट्रांसफर होके कहाँ पे चली जाएगी, ब्रिटिश क्राउन के पास। ठीक है, तो ये उसके अंदर प्रोविजन था। लेकिन जैसे ही ये बिल पास होता उससे पहले ही ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को इस्तीफा देना पड़ता है, रिजाइन करना पड़ता है। इसके पीछे कारण डिफरेंट थे, हमें उनमें नहीं जाना। ठीक है, अब तो ये प्राइम मिनिस्टर नहीं रहे इंग्लैंड के। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, आप एक चीज यहाँ पे समझिए कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसको चलाने के लिए दो बॉडी थी। एक था बोर्ड ऑफ कंट्रोलर जो कि ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर होते थे, और ये एस्टेब्लिश कहाँ था, बोर्ड ऑफ कंट्रोलर लंदन के अंदर। ठीक है, ये हम पीछे पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में हम ये सारी इंफॉर्मेशन हम पढ़ चुके हैं। दूसरी जो बॉडी थी ईस्ट इंडिया कंपनी को चलाने वाली वो थी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। ठीक है, जिसके अंदर 24 मेंबर थे, लेकिन चार्टर एक्ट 1853 के अंदर इन मेंबर्स की संख्या घटा के 18 कर दी गई थी। ठीक है, ये दोनों बॉडी ही रिस्पॉन्सिबल थी ईस्ट इंडिया कंपनी को एडमिनिस्टर करने के लिए। ठीक है, अब इसमें से ही एक बॉडी जिसका नाम है बोर्ड ऑफ कंट्रोलर, इसका प्रेसिडेंट था लॉर्ड स्टैनले। ठीक है, अब इसने एक बिल पेश किया ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर, उस बिल का नाम था an act for the better government of India, यानी इंडिया के अंदर एक अच्छा शासन लाया जाएगा उससे संबंधित ये एक्ट पास किया गया, और इसी एक्ट को बोला गया बाद में government of India act 1858, और इसका ही दूसरा नाम है गुड गवर्नेंस एक्ट या फिर गुड गवर्नमेंट एक्ट भी इसको बोलते हैं। ठीक है, अब देखते हैं आगे। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने सेकेंड अगस्त 1858 को ब्रिटिश पार्लियामेंट में ये एक्ट पास कर दिया, लेकिन इंडिया के अंदर इस एक्ट के बारे में जानकारी देने के लिए क्या किया गया, यहाँ पे क्या किया कि लॉर्ड कैनिंग उस टाइम पे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे। ठीक है, उन्होंने क्या किया, फर्स्ट नवंबर 1858 को इलाहाबाद में एक ग्रैंड दरबार लगाया और इस ग्रैंड दरबार में उन्होंने क्वीन विक्टोरिया की ओर से ये उद्घोषणा की या प्रोक्लेमेशन किया कि अब इंडिया के ऊपर ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल न रह के क्राउन का रूल हो चुका है, यानी अब पूरा का पूरा इंडियन टेरिटरी क्राउन की छत्र छाया में आ चुकी है। तो उन्होंने इस चीज का व्याख्यान लॉर्ड कैनिंग ने ऐसे किया कि अब इंडिया का जो पूरा का पूरा टेरिटरी है वो एक अच्छे हाथों में है। ठीक है, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल था वो सीधा ही डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसके अंडर काम कर रहा था, क्राउन रूल के अंडर काम कर रहा था। लेकिन इसके अंदर जो प्रोविजन किए गए उनमें से देख लेते हैं कि यहाँ पे जो भी आर्मी थी ईस्ट इंडिया कंपनी की अब उसको क्या कहा जाने लग जाएगा, क्योंकि वो क्राउन की आर्मी हो जाएगी तो रॉयल ब्रिटिश आर्मी हो जाएगी, ठीक है। यानी जितने भी एम्प्लॉय होंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के, अब वो सीधे एम्प्लॉय किसके हो जाएंगे, क्राउन रूल के आर्मी यानी फिर रॉयल ब्रिटिश आर्मी हो जाएंगे, ठीक है। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोलर की जो डुअल गवर्नमेंट थी उसको अबोलिश कर दिया और उसकी जगह पे एक नया ऑफिस बना दिया, सेक्रेटरी ऑफ the state, ठीक है। यानी सेक्रेटरी ऑफ the state कुछ भी नहीं था, ये ब्रिटिश पार्लियामेंट का ही एक एमपी हुआ करता था, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और उसी को ही सारी पावर दे दी गई। और ये जो सेक्रेटरी ऑफ the state था ये रिस्पॉन्सिबल हुआ करता था क्राउन के, ठीक है। और क्राउन को अब पावर ये दे दी गई कि क्राउन ही डायरेक्ट अब अपॉइंट करेगा गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को, और साथ में जितनी भी प्रेसिडेंसी हैं उनके गवर्नर्स को। प्रेसिडेंसी कौन सी, आपकी बॉम्बे, मद्रास और बंगाल प्रेसिडेंसी, इन दोनों प्रेसिडेंसीज के गवर्नर को भी अपॉइंट कौन करेगा, क्राउन, ठीक है। तो ये सारे के सारे इस प्रोक्लेमेशन में बातें कही गई या इसमें घोषणाएं की गई थी इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर। और ये सारी घोषणाएं की किसने थी, लॉर्ड कैनिंग ने, ठीक है। और लॉर्ड कैनिंग ने कहाँ पे, जो इलाहाबाद के अंदर एक दरबार लगा था। तो एग्जाम में कई बार एक क्वेश्चन आ जाता है कि सबसे पहला दरबार कब लगा, कहाँ लगा। तो सबसे पहला दरबार लगा था 1858 में। उस टाइम पे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन थे, तो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया उस टाइम पे कौन थे, लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। क्या था इस ग्रैंड दरबार का प्रोविजन, तो इसके अंदर जो क्वीन विक्टोरिया की घोषणाएं थी उनको लोगों के सामने रखना, ठीक है। साथ में एक प्रोविजन यहाँ पे और किया गया जिसको कि हम दोबारा से मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि ये सारी चीजें तो थी आम आदमियों के लिए। अब जो इंडिया के अंदर प्रिंसली स्टेट थे, यानी जो लोकल राजा महाराजा थे, उनको ये कहा गया कि आपको इक्विवेलेंट पावर दी जाएगी क्राउन के साथ में, आप यहाँ पे क्राउन के बिहाफ पे रूल करोगे, ठीक है। यानी आपकी टेरिटरी को अब कोई भी हार्म नहीं पहुंचाया जाएगा। हुआ क्या था कि जब 1857 का रिवोल्ट हुआ, उस रिवोल्ट में कुछ princely states East India Company के अगेंस्ट थे और उनके आने के पीछे एक वजह थी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। इस डॉक्ट्राइन का प्रोविजन क्या था कि अगर कोई भी किंग बिना अपने वारिस के अगर मर जाए तो उस किंग की पूरी की पूरी टेरिटरी को हथिया लेगा कौन, ईस्ट इंडिया कंपनी उसकी टेरिटरी को हथिया लेगी। यानी उसकी टेरिटरी अब सीधा का सीधा ईस्ट इंडिया कंपनी की टेरिटरी हो जाएगी अगर ये किंग बिना संतान के या बिना वारिस के अगर मर जाता है तो, ठीक है। तो ये वाले जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स थी, ये काफी जो यहाँ के जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनके अंदर काफी, अ, मनमुटाव था उसको लेके। तो इनको भी ये कहा गया कि अब आपकी टेरिटरी सुरक्षित रहेगी और आप सीधा का सीधा अंडर क्राउन रूल यहाँ पे रूल करोगे, आपके टेरिटरी को कोई खतरा यहाँ पे है नहीं। तो एक तरह से इस पूरी की पूरी घोषणा के अंदर ये ट्राई किया गया कि जितने भी वर्ग हैं इंडिया के अंदर, चाहे वो लोकल हो चाहे वो प्रिंसली स्टेट्स हों, सबके लिए कुछ ना कुछ प्रोविजन यहाँ पे किए गए थे, ठीक है। तो अब देखते हैं इस पूरे एक्ट को डिटेल में, जितने भी इसके की प्रोविजंस हैं वो सारे हम यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले East India Company was liquidated, या फिर ऐसे कह दो कि East India Company was abolished. अब डायरेक्टली जो रूल था वो किसका हो गया यहाँ पे, क्राउन रूल, ठीक है। तो यानी अब ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल यहाँ पे नहीं रहा और सीधा रूल किसका आ जाएगा, क्राउन रूल, ठीक है। तो एक ये प्रोविजन यहाँ पे किया गया। दूसरा प्रोविजन क्या था, now the British territory in India was to be govern in the name of British Queen Victoria.
यानी यहाँ पे जो भी रूल होगा वो किसके नाम पे होगा? क्वीन विक्टोरिया के नाम पे। जैसे आज हम अगर इंडियन डेमोक्रेसी के बारे में बात करें या इंडिया के अंदर जो पार्लियामेंट्री सिस्टम फंक्शन करता है उसके बारे में बात करें तो इंडिया के अंदर जो रूल होता है प्रेसिडेंट के नेम पे होता है, ठीक है, in the name of president. यानी जो भी आप दो कंट्री के बीच में एग्रीमेंट होगा उसके ऊपर जो साइन होगा या अथॉरिटी होगी, हाईएस्ट अथॉरिटी जो है इंडिया के अंदर वो है प्रेसिडेंट। सेम वे से इस एक्ट के अंदर क्या प्रोविजन किया गया, जो हाईएस्ट अथॉरिटी थी वो कौन कौन होगा? ब्रिटिश क्वीन विक्टोरिया। यानी जो भी डिसीजंस लेने होंगे वो सारे के सारे डिसीजंस किसके नेम पे होंगे? ब्रिटिश क्वीन विक्टोरिया के नाम पे, ठीक है। उसके बाद में the powers and duties of COD, COD का मतलब यहाँ पे court of directors were transfer to the queen's principal secretary of the state, या जिसको कहा गया सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट। तो ये सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट का ही नाम है। ज्यादातर एग्जाम्स में आपको ये सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट ही सुनने को मिलेगा, secretary of the state for India, ठीक है। इसी को ही बोला गया queen's principal secretary of state, ठीक है। सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट की हेल्प करने के लिए एक 15 मेंबर की काउंसिल बनाई गई और इस काउंसिल को जो पावर दी गई थी वो सिर्फ और सिर्फ एडवाइजरी पावर ही थी। यानी सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट चाहे तो खुद की ही पावर को वो एक्सरसाइज कर सकता था, उसको जरूरी नहीं था कि वो उस काउंसिल की बात को माने या ना माने, ठीक है। तो एक उसको एक ये सुप्रीम पावर यहाँ पे दी गई थी। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the crown was empowered to appoint the governor general and the governors of the presidencies. यानी जो क्राउन था उसको ये पावर दे दी गई कि इंडिया के लिए जो गवर्नर जनरल है उसको अपॉइंट करे, साथ में जो प्रेसिडेंसी है बॉम्बे, मद्रास और बंगाल, इन प्रेसिडेंसीज के गवर्नर की भी अपॉइंटमेंट कौन करेगा, अब क्राउन करेगा। तो ये प्रोविजन इसके अंदर किए गए थे। जो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट का प्रोविजन किया गया था उसके अंदर जो पहला सेक्रेटरी बना था सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट वो था लॉर्ड एडवर्ड स्टेनली। इसके बारे में हमने पढ़ा था कि ये बोर्ड ऑफ कंट्रोलर्स का प्रेसिडेंट था और यही वो शख्स था जिसने एक्ट ऑफ गुड गवर्नमेंट पेश किया था 1858 का, ठीक है। तो इसी बोर्ड ऑफ कंट्रोलर को अबोलिश करके क्या बना दिया, सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट. और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोलर का प्रेसिडेंट था उसी को क्या बना दिया, first secretary of the state, और वो कौन थे, लॉर्ड स्टैनली। तो ये वाली चीजें आप यहाँ पे ध्यान में रखना। अब चलते हैं आगे। उसके बाद में इस एक्ट के अंदर और क्या प्रोविजन किया गया, this act change the designation of governor general of India to viceroy of India. यानी जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था उसका डेजिग्नेशन चेंज करके अब क्या कर दिया, वायसराय ऑफ इंडिया। और इस पोस्ट का नाम भी रख क्या दिया गया था, viceroy and governor general of India. ये दो डोमेन में काम करता था। वायसराय का जो फंक्शन था वो ये था कि ये डिप्लोमेटिक रिलेशन मेंटेन करेगा क्राउन और प्रिंसली स्टेट्स के बीच में। यानी जिस टाइम पे ये एज एन वायसराय काम करेगा उस टाइम पे ये रिप्रेजेंटेटिव होगा क्राउन का, और इस अथॉरिटी के अंदर ये किसके साथ डील करेगा, प्रिंसली स्टेट्स के साथ में, ठीक है। तो ये वाला प्रोविजन हमने जिस टाइम पे गवर्नर जनरल की सीरीज की थी उसमें हमने देखा भी था कि वायसराय का मतलब क्या है। वाइस का मतलब होता है in the name of, roy का मतलब होता है किंग, ठीक है। यानी जो किंग का रिप्रेजेंटेटिव होगा वही कौन होगा, वायसराय होगा, ठीक है। तो ये जिस टाइम पे प्रिंसली स्टेट्स के साथ में डिप्लोमेटिक रिलेशन एक्सरसाइज करेगा उस टाइम पे वायसराय का नाम होगा, और जिस टाइम पे as a representative of British government काम करेगा उस टाइम पे इसको क्या बोला जाएगा, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। और इसी की काउंसिल को आपको ध्यान होगा गवर्नर जनरल ऑफ काउंसिल भी कहा जाता था, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। यहाँ पे वायसराय जो पहले बने थे वो बने थे लॉर्ड कैनिंग।
अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनते हैं। एक तो क्वेश्चन ये बनेगा कि 1857 के रिवोल्ट के टाइम पे इंडिया का गवर्नर जनरल कौन था। दूसरा क्वेश्चन ये बनेगा last governor general of India कौन था। थर्ड क्वेश्चन ये बनेगा फर्स्ट वायसराय ऑफ इंडिया कौन था। इन तीनों क्वेश्चन का एक ही आंसर है और वो कौन है? लॉर्ड कैनिंग। तो लॉर्ड कैनिंग कौन थे? Last governor general of India Lord Canning थे, फर्स्ट वायसराय भी लॉर्ड कैनिंग थे और 1857 का रिवोल्ट के टाइम पे जिस रिवोल्ट को दबाया तो वो कौन था? Governor general of India Lord Canning था। ठीक है, और एक क्वेश्चन यहाँ पे और मैं ऐड कर देता हूँ कि 1858 के अंदर जो प्रोक्लेमेशन किया था क्वीन विक्टोरिया का, वो भी किसने किया था? लॉर्ड कैनिंग ने। और दरबार ऑफ इलाहाबाद भी किसके टाइम पे हुआ था? लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं ये एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो अब चलते हैं आगे, फिर देखते हैं हम significance of this particular act. जो government of India act था उसकी क्या सिग्निफिकेंस थी। तो सबसे पहला क्या था? This act ended the doctrine of lapse. ये डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स मैं बता चुका हूँ कि क्या होता था इसके अंदर। जब भी कोई किंग होता था, मान लो किंग ओल्ड एज में बना है और उसका कोई वारिस नहीं है, अगर किंग का वारिस नहीं है तो उसकी जो पूरी की पूरी टेरिटरी थी वो टेरिटरी कौन हथिया लेगा? East India company. Normally क्या होते थे, अगर किसी राजा का कोई संतान नहीं होती थी तो वो गोद ले लेता था, अपने किसी फैमिली रिलेटिव का बच्चा, उसको वो अडॉप्ट कर लेता था या गोद ले लेता था। लेकिन उसके बारे में ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या प्रोविजन किया कि ऐसे किसी भी सिचुएशन में उस राजा को परमिशन लेनी होगी ईस्ट इंडिया कंपनी से। अगर ईस्ट इंडिया कंपनी ने वो परमिशन ग्रांट नहीं की तो उसकी पूरी की पूरी टेरिटरी को ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर मिला लिया जाएगा या फिर उसकी टेरिटरी लैप्स हो जाएगी। ठीक है, तो इसी को क्या बोलते हैं? Doctrine of lapse. और ये स्टार्ट किसने किया था? लॉर्ड डलहौजी ने। एक क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के अंडर जो पहला स्टेट ईस्ट इंडिया कंपनी ने हथियाया था वो कौन सा स्टेट था? तो वो था सतारा। और सतारा को 1848 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के अंदर अपने अधिकार क्षेत्र के अंदर ले लिया था। ठीक है, ऐसे ही कुछ और भी स्टेट्स हैं जिनके मैं यहाँ पे आपको नाम बता देता हूँ, जयपुर और संबलपुर, इसको 1849 के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी ने हथिया लिया था। उसके बाद में आता है उदयपुर, उदयपुर को 1852 के अंदर हथियाया था ईस्ट इंडिया कंपनी ने। फिर आता है झांसी, झांसी को 1853 में हथियाया था। ठीक है, झांसी का ही आपको पता होगा 1857 के रिवोल्ट में रानी लक्ष्मीबाई जो झांसी की रानी थी वो वीरगति को प्राप्त हुई थी। उसके बाद में आता है नागपुर, नागपुर को 1854 में हथियाया था ईस्ट इंडिया कंपनी ने। तो ये जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स थी इस नीति को भी अबॉलिश कर दिया था ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, और इसके अंदर ये कहा गया कि अब ऐसा कोई भी प्रोविजन नहीं होगा, आगे जितने भी लोकल किंग्स हैं या किंगडम्स हैं या प्रिंसली स्टेट्स हैं उनके टेरिटरी को कोई भी हानि नहीं पहुंचाई जाएगी।
ठीक है, उसके बाद देखते हैं हम आगे। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है this act also abolish dual system of government, court of directors and board of controllers. ये हमने देखा था 1784 के अंदर पिट्स इंडिया एक्ट जो आया था उसके अंदर दो बॉडी बनाई गई थी। एक को कहा गया कि आप सिर्फ कॉमर्शियल पर्पज से काम करोगे और दूसरे को कहा कि आप जितने भी पॉलिटिकल या फिर रिवेन्यू रिलेटेड जो भी मैटर्स हैं वो आप देखोगे। तो ये काम दिया गया था बोर्ड ऑफ कंट्रोलर्स को और जो कॉमर्शियल एक्टिविटी है वो काम दिया गया था कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को। तो इस तरीके से ये डुअल गवर्नमेंट चलती थी ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर। ठीक है, इसको भी अबॉलिश कर दिया। इसको अबॉलिश करने के बाद आपको पता ही है कि क्या स्टार्ट कर दिया था, सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट। और first secretary of the state कौन बने थे? लॉर्ड स्टेनली। तो ये आप याद रख लेना पॉइंट्स। ठीक है, उसके बाद में क्या था, it was largely confined to the improvement of Indian administration. अब इसका मेन मोटिव तो यही था कि जो भी इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन है उसी को हम इम्प्रूव करें। ठीक है, यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी का जो एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था तो उसको वैसे ही चलाया गया, बस वो जो नाम है वही चेंज कर दिया कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी के बजाय डायरेक्ट क्राउन का रूल होगा। ठीक है, तो ज़्यादा चेंजेस नहीं किए इन्होंने, सिर्फ बाहर से दिखा दिया। कहने का मतलब यही है कवरिंग चेंज कर दी, अंदर तो मटेरियल वही ही था। ठीक है, उसके बाद में इस एक्ट को किस नाम से जाना जाता है? Good government of India act के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि which one of the following acts is known as good government of India act. ठीक है, उसके बाद में an Indian civil services was to be created under the control of secretary of the state for India. अब क्योंकि यहाँ पे इनको एडमिनिस्ट्रेशन चलाना था तो उसके लिए इन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज स्टार्ट की और ये जो एडमिनिस्ट्रेशन बनेगा ये किसके अंडर काम करेगा, ये सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट के अंडर काम करेगा। और पूरे के पूरे इस एडमिनिस्ट्रेशन का जो नाम होगा वो होगा इंडियन सिविल सर्विसेज। पहले अगर आपको याद हो तो इसको history में हम पढ़ते हैं, इसको बोलते थे इंपीरियल सिविल सर्विसेज। ठीक है, और अब इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया था, इंडियन सिविल सर्विसेज। तो ये एक बहुत ही बड़ा मेजर चेंज था ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा। ठीक है, उसके बाद में इसका मेजर डिफेक्ट क्या था, ये हम हर एक एक्ट में हम पढ़ते आए हुए हैं कि उसका मेजर डिफेक्ट क्या था। तो इसका भी डिफेक्ट क्या था कि इसके अंदर कोई भी रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया गया इंडियंस को। अब ये रिप्रेजेंटेशन कहाँ नहीं दिया गया, जो इन्होंने कहा कि गवर्नर जनरल ऑफ जो इंडिया है उसको क्या बना दिया गया था, वाइसराय ऑफ इंडिया। ठीक है, और जो इसकी काउंसिल थी उसके अंदर पहले से ही इंडियंस को अलाउ नहीं किया गया था। ठीक है, अब भी इसके अंदर कोई ऐसा प्रोविजन नहीं था जिसके अंदर इंडियन के इंक्लूजन की बात की गई हो। ठीक है, तो ये सारे के सारे इस एक्ट के प्रोविजंस थे, इसके डिफेक्ट्स थे, इसके मेन मेन मेजर पॉइंट्स थे जो हमने काफी डिटेल में हमने ये किए हैं। आई होप आपको ये वीडियो सीरीज पसंद आ रही होगी। Please do like, share and subscribe Key Topics. Thank you.